Hi, good evening all of you. कैसे हैं आप सभी? सब बढ़िया? शुरू करें? चलिए स्टार्ट करते हैं। आइए नोटबुक निकालिए और हर एक वर्ड को सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना स्टार्ट करते हैं। VOCAB क्लास नंबर दो सौ एक, VOCAB mantra डे अट्ठाईस, ठीक है, क्लास नंबर दो सौ एक, फर्स्ट वर्ड। चलिए एक एक शब्द को जानते हैं, हर एक वर्ड को जानेंगे, हर एक सेंटेंस को जानेंगे और बेहतरीन तरीके से हर एक चीज को लिखेंगे। ये जो शब्द है, बोले एवर्जन, बोलो। ये वर्ड आपको बार बार देखने को मिलेगा बेटा। जो एवर्जन वर्ड है, एवर्जन का मतलब देखो, इसमें सबसे पहले स्पेलिंग देख लेते हैं। एवर कैसे बोलेगा इसमें बेटा? ए वी ई आर बोलेगा, और जन जो है वो S E I O N से बोल रहा है, राइट। तो वर्ड बन गया क्या? एवर्जन। सो एवर्जन का मतलब बेटा घृणा होती है। एवर्जन ये पढ़ा जाता है, ये उसका उच्चारण है, एवर और जन, एवर्जन। और एवर्जन का मतलब है बेटा डिसलाइक, हेट्रेड, डिस्टेस्ट इन्होंने कहा, राइट। जैसे किसी भी चीज के प्रति जो घृणा है या फिर जो द्वेष है, किसी भी चीज के प्रति घृणा या द्वेष का जो भाव है, हर एक चीज, हर एक छोटी छोटी डिटेल को लिखा करो। बोलो एवर्जन, शाबाश, आवाज उठाओ बेटा, बोलो एवर्जन। घृणा है, द्वेष है, किसी भी चीज के प्रति हेट्रेड, जो मन में जो भाव आता है नफरत का, राइट, वो एवर्जन का होता है बेटा। इसका उल्टा जो है, इन्होंने कहा फॉन्डनेस और लाइकिंग। एक बड़ा गजब का वर्ड और आता है, बोले अटैचमेंट। बोलो A double D A T C H M E N T, बोले अटैचमेंट। तो जो अटैचमेंट है बेटा, राइट, अटैचमेंट का मतलब क्या होता है? लगाव। कहते हैं ना, जितना गहरा राग है उतना गहरा द्वेष, और जितना गहरा द्वेष है उतना बड़ा कलेश। राग और द्वेष का सीधा सीधा संबंध है, राइट। जब आप अटैच्ड होते हो तो एवर्जन उतनी ही बड़ी होती है व्यक्ति के अंदर। जितनी गहरी अटैचमेंट होती है उतनी ही गहरी एवर्जन। जैसे कहा जाता है कि भाई जैसे कोई आ, कोई आप गली से जा रहे थे और गली में कोई अजनबी आपको अपशब्द कह देता है। तीन कंडीशन होते हैं। एक गली में कोई अजनबी जा रहा था, उसने अपशब्द कहे। एक आपका अपना दोस्त है, उसने अपशब्द कहे। एक अपना खुद का बेटा है और उस व्यक्ति को अपशब्द कहे। अगर देखें तो बाहर से तीनों कंडीशन में अपशब्द कहे जा रहे हैं, पर जो सबसे ज्यादा चुभने वाली जो बात उसको लगेगी या सबसे चुभने वाले जो अपशब्द लगेंगे वो वो अपशब्द होंगे जो उसका अपना, वेरी गुड, ये गजब की बात है, बाहर से सेम शब्द कानों में पड़ रहे हैं, उसके बावजूद अंदर वेदना, अंदर अनुभव अलग अलग इंटेंसिटी और अलग अलग त्वरा का है। अगर भाषा बराबर असर डालती है, अगर भाषा बराबर असर डालती है तो ऐसा क्यों हो रहा है? जैसे मैं हिंदी बोल रहा हूं, आप सबको सेम समझ में आ रही है, ऐसा क्यों हो रहा है कि एक व्यक्ति की कही गई बात दूसरी कही गई व्यक्ति की बात और तीसरी कही गई व्यक्ति की बात सेम बात अलग अलग तरीके से इंटेंसिटी रखती है, अलग अलग तरीके की त्वरा रखती है? क्यों? क्योंकि जितनी अटैचमेंट एक अजनबी से है, उससे ज्यादा अटैचमेंट दोस्त से है, और उससे भी ज्यादा अटैचमेंट किससे है? अपने बेटे से। जितना ज्यादा किसी से अटैचमेंट है, लगाव है, चिपकाव है, राइट, या अपेक्षा है, उतनी ही मात्रा में आपको दुख की अनुभूति उससे होती है। जितनी मात्रा में आप सुख की इच्छा रखते हो, उतनी ही मात्रा में आपको दुख की अनुभूति होती है। किसी दूसरे की गाड़ी से आप बिल्कुल भी सुख की अनुभूति नहीं रखते। दूसरे की गाड़ी में आपको सुख नहीं दिखता, तो दूसरी गाड़ी अगर स्क्रैच लग भी जाए तो आपको कोई फर्क नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि उस गाड़ी से आपकी क्या नहीं है, अटैचमेंट। पर अगर अपनी खुद की गाड़ी पे स्क्रैच लगती है तो आपको बड़ा दुख होता है। Are you getting not getting? गाड़ी में स्क्रैच लगना दुख का कारण नहीं है, गाड़ी से जो अटैचमेंट है आपकी, शायद उसमें से कहीं ना कहीं सफरिंग निकल के आती है, शायद उसमें से कहीं ना कहीं एवर्जन निकल के आता है। तो हमारे ऋषियों ने, मनीषियों ने कहा है कि जितना गहरा राग है उतना गहरा द्वेष, और जितना गहरा द्वेष है उतना बड़ा कलेश। Are you getting not getting? इसी को कहा जाता है बेटा क्या? एवर्जन। क्या बोलते हैं? और एवर्जन का मतलब डिसलाइक, यानी कि किसी चीज के प्रति नापसंद होना, राइट। या फिर वर्ड आया बोलो हेट्रेड, बोलो कॉमन शब्द है, बिल्कुल कॉमन शब्द है, बोले डिस्टेस्ट, बोलो जिस चीज से बिल्कुल लगाव ना हो, बिल्कुल उसमें टेस्ट ना हो, बिल्कुल लगाव ना हो, उसको हम क्या कहते हैं बेटा? डिस्टेस्ट। या फिर एक बड़ा प्यारा वर्ड है, ये जरूर याद रखना, बोलो रिपग्नेंस, बोलो रिपग्नेंस। रिपग्नेंस का मतलब है बेटा घृणा, किसी चीज के प्रति देखते ही उल्टी करने का जो मन करता है, राइट, उसको कहते हैं रिपग्नेंस, बोलो राइट। देखते ही अगर उल्टी करने का मन करे, जैसे चारों तरफ गंध फैला हुआ है, जैसे रिपग्नेंस एक बार मुझे फील हुई थी क्राउन प्लेस में जब ब्लास्ट हुए थे, तो ब्लास्ट होके कुछ थोड़ी दूरी पर प्रथम था, जब शोर आई तो सारे के सारे उसी आवाज की तरफ भागे, कहां से आवाज आई है। तो वहां पे जब देखा तो चारों तरफ अंग भंग लोगों का कभी हाथ पड़ा है, कहीं लोगों की खोपड़ी पड़ी है, कहीं पैर खुला पड़ा है, बहुत सारे लोग जीवित तो हैं पर हाथ बिल्कुल छीतरे छीतरे हो गया है, मतलब कुछ है ही नहीं, सिर्फ हड्डी है और सब कुछ। और इस सीन को देख के व्यक्ति के अंदर जो महसूस होता है, राइट, बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था वहां पे, राइट, उस बॉम्ब ब्लास्ट में ऐसे सीन देखने को मिला कि मन में क्या आ गया, क्या, तो लोगों को रिपग्नेंस भी हो रही थी पर करुणा भी आ रही थी कि यार ये बड़ा गलत हुआ। यस और नो? बोले रिपग्नेंस, बोलो। और उसी भाव को कहते हैं बोले अबहोरेंस।
अभोर। बेटा क्या बोलेंगे? अभोर एक काम है। अभोर का मतलब होता है घृणा करना, और अभोरेंस का मतलब घृणा का भाव, that is called abhorrence. जैसे कुछ कहते हैं कि भाई साहब यहाँ पे बीड़ी मत पीना प्लीज, कहते क्यों? कहते मुझे धुएं से ना, मुझे धुएं से अभोरेंस है। बोले I have abhorrence against smoke. तो मुझे इसको लेके थोड़ी सी मतलब घृणा होती है, मतलब थोड़ा सा अच्छा नहीं महसूस करता मैं धुएं में। ये बीड़ी का धुआं, सिगरेट का धुआं मुझे अच्छा नहीं लगता। यस और नो? भाई जो पीता है उसे अच्छा लगता होगा, इसीलिए लिखा होता है बीड़ी बीड़ी सिगरेट पीना निषेध है, क्योंकि सबके लिए थोड़ी है। पैसिव स्मोकिंग उन्हें क्यों करा रहे हो, वो करना नहीं चाहते। बोले अभोरेंस, बड़ा प्यारा शब्द है। बोलो एनिमस, फिर से बोलो। जिसको देखते ही अंदर मन में अच्छा भाव ना आए वो एनिमस होता है, राइट। अंदर से एक नफरत, एक एंटीपैथी, एक स्ट्रॉन्ग डिसलाइक की भावना जगती हो, उसे हम क्या कहते हैं बेटा? बोलो एनिमस। शाबाश। इसमें जो काम के वर्ड्स हैं जो आपके एग्जाम में या अच्छे स्तर पर पूछे जा सकते हैं, ये तो है ही। और एक वर्ड है रिपग्नेंस, एक वर्ड है बेटा अबहोरेंस, और एक वर्ड है एनिमस। और इसके उल्टे में है फॉन्डनेस का मतलब शौक होता है, लाइकिंग माने भी पसंद है, अटैचमेंट माने भी पसंद और लगाव है बेटा, राइट। अब जरा वाक्य को देखते हैं, वाक्य क्या कह रहा है। बोले she has, बहुत अच्छे, वाक्य जरूर लिखना बेटा, वाक्य सबसे इंपॉर्टेंट होता है। बोले she has a deep aversion, यानी कि उसको बिल्कुल पसंद नहीं है, यानी कि उसे एक बहुत ज्यादा द्वेष है, बिल्कुल बहुत ज्यादा घृणा है। किस बात से? बोले to putting others down. Put others down का मतलब होता है दूसरों को नीचा दिखाना, यानी कि दूसरों की इंसल्ट करने से उसको घृणा है। यह वाक्य क्या कह रहा है कि दूसरे को इंसल्ट करना उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, राइट। तो बोल सकते हैं, बोले she has a deep aversion to putting others down. Put others down का मतलब क्या होता है? अगर मैं कहूं कि you are putting me down, इसका मतलब होता है दूसरों को इंसल्ट करना। पुट अदर्स डाउन का मतलब क्या है बेटा? इंसल्ट करना, टू इंसल्ट समबडी, अपमान करना। तो she has a deep aversion, यानी कि उसको एक बहुत ज्यादा घृणा है, किस बात से? दूसरों को नीचा दिखाने से। तो इस वाक्य का सेंस क्या निकलता है? क्या उसे दूसरों को नीचा दिखाना बहुत पसंद है या नहीं पसंद है? एक बार वाक्य अपने आप से बोलो, शाबाश। और पुट अदर्स डाउन का मतलब दूसरों को नीचा दिखाना। मैंने कहा यार तुम मुझे नीचा दिखा रहे हो, देखो कहते you are, बोलो पुटिंग मी डाउन, इसका मतलब नीचा दिखा रहे हो, यानी कि you are insulting मी, एक तरीके से इंसल्ट का भाव होता है बेटा। बोलो बात समझ में आई? क्या पूरे वर्ड समझ में आए? तो चार वर्ड्स बड़े काम के हैं, बाकी सबके बारे में भी हमने समझा। वाक्य समझ में आ गया बेटा? हम अगले वाक्य की तरफ चल सकते हैं। She has a deep, वाक्य जरूर लिख लेना, she has a deep aversion to putting others down. Next बेटा, let's move to the next word. और अगला वर्ड हमारे पास है, बड़ा गजब का शब्द है, अच्छा शब्द है, बोले चेग्रिन। इसे शैग्रिन भी पढ़ा जाता है, राइट। शैग्रिन, इसको शै पढ़ते हैं, शै, और ये होता है ग। चेक भी पढ़ सकते हो, चे, ब्रिटिश और अमेरिकन का फर्क है। और ये ग्रीन हो जाएगा, बोले शेग्रिन, बोलो ये शे हो गया और ये क्या हो गया, ग्रीन। चे पढ़ना चाहो चे पढ़ सकते हो, मर्जी आपकी। इसे सी एच I R में चेयर पढ़ा जाता है ये। तो शे और च, ब्रिटिश और अमेरिकन का फर्क है, अधिकतर श बोलता है। बोले शेग्रिन, बोलो शेग्रिन का मतलब एक झल्लाहट होती है ना, एक झल्लाहट का भाव, इरिटेशन का भाव, उसको कहते हैं शेग्रिन बेटा। शेग्रिन का मतलब डिसअपॉइंटेड, एम्बेरसमेंट, सोरो, यानी कि किसी व्यक्ति के अंदर बड़ी हताशा और खीज है, झल्लाहट है, अंदर से झुलझुलाहट है किसी बात को लेकर, that is called what, chagrin. बिल्कुल सही बात है। जैसे कोई छोटा बच्चा है, राइट, अब बच्चों को अपने खिलौने बड़े प्यारे होते हैं, राइट। मान लो कोई दूसरा बच्चा आ गया, या तो वो मिलके खेल ले उसके साथ तो फिर तो ठीक है, पर अगर वो उसका खिलौना ले जाने लगे तो बिल्कुल एकदम से क्या हो जाता है, अंदर से क्या महसूस करता है, वो झल्लाहट महसूस करता है, मेरा खिलौना कैसे लेके जा रहा है, मुझे नहीं पता, रख उसको अभी, मतलब मार पिटाई हो जाती है उनके आपस में। ये सुनो, जस्ट फॉर मतलब छोटा सा भी कोई खिलौना हो, कोई ले जाए भाई साहब, तो अगर कोई उसके खिलौने को हाथ लगाता है, राइट, तो बच्चे को अंदर क्या फील होता है, बोलो शेग्रिन, उसे शेग्रिन महसूस होता है, डिसअपॉइंटमेंट, एम्बेरसमेंट, सोरो, एक तरीके से बड़ा दुखी। एम्बेरसमेंट का मतलब शर्मिंदा भी होता है और इसका मतलब खीज सी भी आती है कि यार ऐसा क्यों हुआ मेरे साथ, है ना, तो that is called embarrassment. और सेटिस्फैक्शन माने संतुष्टि। एक वाक्य देखो, बोलो the fact, शाबाश, बोले the fact that, यहां पे ही भी लगाओ बेटा, राइट, that के बाद ही लगा लेना। The fact that he had not been able to pay the debt was a source of chagrin for him, was a source of chagrin for him. कहते भाई ये सच्चाई, सच्चाई क्या थी कि वो अपना कर्जा, पे the debt का मतलब, डेट का मतलब क्या होता है बेटा, कर्जा। वाक्य को जरूर समझना, इसी से कॉम्प्रिहेंशन डेवलप होगी बेटा आपकी, इसी से समझ डेवलप होगी, राइट। ये सच्चाई, the fact that he had not been able to pay the debt was a source of chagrin for him, उसके लिए ये एक लगातार झल्लाहट का, झुंझुलाहट का, डिसअपॉइंटमेंट का मुद्दा था। ये सच्चाई कि वो लंबे समय से अपना कर्जा नहीं चुका पा रहा था, ये लगातार उसके लिए किस चीज का एक विषय था, <coughs> सॉरी, किस चीज का सोर्स था बेटा, शेग्रिन का। और शेग्रिन माने क्या, झल्लाहट, इरिटेशन, राइट, जो व्यक्ति को महसूस होती है, that is called chagrin. तो शेग्रिन का मतलब क्या है, झल्लाहट, झुंझुलाहट, राइट, अंदर से खीज का जो भाव है वो शेग्रिन कहलाता है बेटा, राइट। उसी को डिसअपॉइंटेड और डिसअपॉइंटमेंट और सोरो भी कह सकते हैं, क्योंकि जो व्यक्ति झल्लाया हुआ है तो वो खुश है या दुखी है, दुखी है, यस और नो। नेक्स्ट बेटा, दो वर्ड्स हमने किए, पहला वर्ड कौन सा था बताओ, एवर्शन, और दूसरा वर्ड हमने क्या किया बेटा, शेग्रिन। तीसरे वर्ड पर आ गए, और थर्ड वर्ड है बेटा, बोलो डिस्क्रिमिनेट, बोलो फिर से बोलो। डिस्क्रिमिनेट का मतलब होता है, देखो डिस्क्री मी और नेट, डिस्क्रिमिनेट का मतलब होता है बेटा डिफरेंशिएट करना, भेदभाव करना, भेदभाव करना या फिर चीजों में अंतर करना। भेदभाव करने की सेंस भी होती है और अंतर करने की सेंस भी होती है। किस चीज में अंतर करना, किसमें और इसमें क्या अंतर है, वो डिस्क्रिमिनेट होता है बेटा, राइट। सेपरेट करना, क्लासीफाई करना। जैसे बहुत सारे डिस्क्रिमिनेशंस हैं, है ना, जैसे discriminations based on gender, religion, caste, creed, है ना, कि आप एक जाति विशेष से हो तो आप गर्व महसूस करते हो, और एक जाति से हो तो हो सकता है कि आप अगर उसे मान लो कहीं पे लिखवाते हैं तो लोग उसको मजाक बना लेते हैं, कई बार ऐसा होता है। Are you getting not getting? तो कई बार ऐसा होता है कि कुछ लोग उसको डिस्प्ले करते हैं, कहते हैं हम देखो ऐसे वंश से है। बहुत बार क्या होता है, संविधान क्या कहता है, भाई सब समान है, सब भारत के नागरिक हैं, किसी तरीके से एक दूसरे को अपने आपस में डिस्क्रिमिनेट नहीं करना चाहिए, है ना। माँ बाप एक औलाद और दूसरे औलाद को आपस में क्या नहीं करते, डिस्क्रिमिनेट नहीं करते। ऐसे नहीं कहते कि भाई मान लो एक किलो सेब आए तो इसको ज्यादा मिल जाए उसको कम मिल जाए, यस और नो, तो ऐसा नहीं होता, बराबर बांट दिया गया, राइट। वो बराबर भाव रखते हैं। बोले डिस्क्रिमिनेट, बोलो तो मतलब डिफरेंशिएट करना, डिस्टिंग्विश करना, सेपरेट, क्लासिफाई। डिफरेंशिएट का भी तो मतलब ये होता है अंतर करना, कि इसमें और इसमें क्या अंतर है, यस और नो, राइट। ऐसे ही बेटा डिस्टिंग्विश माने अंतर करना, सेपरेट माने भी अलग अलग करना, क्लासीफाई माने अंतर करना और अलग अलग कर देना, यस और नो। और इसका उल्टा देखो क्या बना, यूनाइट, ज्वाइन और मर्ज। इसका मतलब अलग अलग ना करके, भेद ना करके उनको मिला देना, मिक्स कर देना, यस और नो। बोलते हैं ना यूनिटी इन डाइवर्सिटी, क्या बोलते हैं? जब हम डाइवर्सिटी की बात करते हैं तो डाइवर्सिटी का मतलब अलग अलग वो चीजें जिन्हें डिस्क्रिमिनेट किया गया, जो अलग अलग हैं किसी तरीके से, वो डाइवर्सिटी है। और उनको अनेकता में जब एकता ढूंढते हैं तो यूनिटी ढूंढते हैं, और वो यूनिटी कैसे बनाए, यूनाइट से तो बनाए, यस और नो। जैसे एक ये देखो, अगर हम इन उंगलियों को, बहुत ध्यान से देखना, अगर हम इन उंगलियों को देखें तो हर एक का साइज अलग है, शेप अलग है, बनावट अलग है, यस और नो। पर अगर हम ऐसे कर लेते हैं तो देखो ये सारे एक जैसे दिखने लग जाते हैं। ये तो डिस्क्रिमिनेट हो सकता है, पर ये क्या है, यूनाइट है, यस और नो, क्योंकि ये ज्वाइन हो गया। वाक्य देखो, बोले it is illegal, बोलो, कहते हैं गैर कानूनी है, ये कानूनी नहीं है, टू डिस्क्रिमिनेट, बोलो, अगेंस्ट एनी एथनिक और रिलीजियस ग्रुप, यानी कि किसी भी सांस्कृतिक और धार्मिक ग्रुप में भेदभाव करना, कि भाई आपका धर्म कौन सा है, कहते हैं हमारा धर्म ये है, और यार हमारा धर्म तुमसे अच्छा है, यस और नो। अगर आप इस फाइट पर आकर किसी के साथ अटैक करते हो, मारपिटाई करते हो, तो वो क्या है, राइट, वो इलीगल है बेटा, राइट, आपको पनिशमेंट मिलेगी। बोले it is illegal, बोलो, to discriminate against any ethnic और रिलीजियस ग्रुप। किसी भी एथनिक और रिलीजियस ग्रुप में भेदभाव करना, अंतर करना किसी भी प्रकार का, वो लीगल नहीं है। यानी कि सबको समान अधिकार है, सबको पूजा का अधिकार है, सबको पूजा स्थल का अधिकार है। भाई आप अपना पूजा स्थल रखते हैं, अपनी पूजा शैली चुन सकते हैं और अपने तरीके से पूजा कर सकते हैं। यस और no, that is called religious group के बीच में डिस्क्रिमिनेट होना। क्या ये वाक्य समझ में आया बेटा? नेक्स्ट नेक्स्ट चलते हैं। एक वर्ड हमने किया क्या? एवर्जन, एक किया शेग्रिन, एक किया डिस्क्रिमिनेट। शाबाश, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वर्ड is, बोलो इफेक्ट। ये तो कॉमन शब्द है। इफेक्ट माने तो प्रभाव होता है, ये तो बच्चे भी जानते हैं। इसका मतलब क्या है? प्रभाव, cause, make, produce, right. So cause का मतलब है प्रभाव डालना, मेक का भी मतलब है, इफेक्ट का मतलब प्रभाव डालना भी है, प्रॉम्प्ट का मतलब, फैब्रिकेट का मतलब किसी चीज को नकली के तरीके से तैयार करना, नकली बनाना भी क्या होता है? इफेक्ट होता है बेटा। नकली बना देना क्या है? इफेक्ट। प्रॉम्प्ट का मतलब है किसी चीज में आ, जैसे who prompted who prompted you to do this, आपने किस किसने आपको प्रेरित किया ये काम करने के लिए, मतलब आप करना नहीं चाहते थे पर फिर भी आपके अंदर कुछ ऐसा डाल दिया कि आपने उस काम को कर दिया। प्रॉम्प्ट एक बड़ा प्यारा शब्द है। प्रॉम्प्ट का मतलब होता है किसी चीज में तेजी ला देना। कॉज का मतलब है कोई चीज कर देना, प्रभावित करके कोई काम करवा लेना। मेक का भी मतलब कोई चीज बना देना, जैसे I will make you I will make you stand outside, मैं तुम्हें बाहर खड़ा कर दूंगा। तो क्या आप होना चाहते हो बाहर? आप नहीं होना चाहते, फिर भी आपको मैं खड़ा कर दूंगा, यानी कि मेरे मैं इतना प्रभाव डाल दूंगा आपके ऊपर कि बाहर निकल, राइट। तो मेक का मतलब एक तरीके से किसी पर इतना प्रभाव, जैसे कोई छोटा बच्चा है, पढ़ नहीं रहा, कहते आने दे तेरे पापा को पढ़ाएंगे। क्या वो पढ़ना चाहता है? वो पढ़ना तो नहीं चाहता। पापा पढ़ाएंगे तो ट्यूशन थोड़ी देंगे, वो आते ही डंडा उठा लेंगे और डंडा उठाते वो सीधा जाके किताब खोलेगा, पढ़ने लग जाएगा। तो इसका मतलब क्या है? पापा के प्रभाव में पढ़ रहे हैं, उन्होंने इफेक्ट डाला है उस पर, यस और नो। तो his father made him study, यानी कि उसके पापा ने उसे पढ़ने के लिए प्रभावित किया या उसे पढ़वाया, उसे पढ़ाया। पढ़ाने का मतलब ये नहीं कि टीचिंग दिया, प्रोड्यूस माने उसे वैसा बना दिया, ना भी बनना चाहे तो भी बना दिया, ये वो सेंस है। वैसे वर्ड तो कॉमन है, मेक का मतलब बनाना होता है, यस और नो। प्रॉम्प्ट का मतलब भी प्रेरित करना ही होता है कि किसी को प्रभावित करके उससे काम कर लेना, काम ले लेना। जैसे यार पूरे पूरे मान लो पूरे के पूरे परिवार ने मान लो कांग्रेस की वोट दी और आपने बीजेपी की दी, तो सब यही तो कहेंगे भाई किस प्रभाव में आके तुमने ऐसा किया, what prompted you cast vote for the B J P. या फिर उल्टा मान लो कि पूरे के पूरे परिवार ने बीजेपी की वोट दी और आपने कांग्रेस की डाल दी, तो पूछा जा सकता है कि किस चीज के प्रभाव में आकर, ऐसी क्या चीज है जिसने प्रॉम्प्ट किया, जिसने प्रभाव डाला कि आपने वो वोट डाल दिया। बात समझ में आ रही है बेटा? इस तरीके से प्रॉम्प्ट कहा जाता है। फैब्रिकेट का मतलब नकली बनाना भी होता है, जैसे फैब्रिकेटेड डॉक्यूमेंट्स। तो एक बात बताओ, क्यों बनाई जा रही है? चीजों पे प्रभाव डालने के लिए तो नकली नोट, नकली डॉक्यूमेंट्स, जाली जो जालसाजी वगैरह की जाती है वो इसीलिए कि आपका प्रभाव पड़े और आपको नौकरी मिल जाए। यस और नो? कोई ग्रेजुएट नहीं है, ग्रेजुएशन की नकली नौकरी लग के उसने यूनिवर्सिटी में वीजा पा लिया मान लो किसी में, बाहर की यूनिवर्सिटी में, यस और नो, और पी आर के लिए अप्लाई कर दिया। क्लियर के not clear? तो ये फैब्रिकेट का मतलब किसी तरीके से नकली वगैरह करके उसे प्रभावित करना या प्रभाव डालने वाली बात होती है। डिस्ट्रॉय और डैमेज का मतलब होता है कोई चीज खराब कर देना। What does the author what does the author what how how does the author create the effect? Artist, चलिए हाँ, how does the artist how does the artist create the effect of moonlight? अब एक बात बताओ, क्या मूनलाइट हकीकत में वो पिक्चर बना रहा है, मान लो आर्टिस्ट है ना, कोई पेंटिंग कर रहा है, तो क्या वो हकीकत की चांदनी इसमें डालेगा या नकली बनाएगा? वो नकली बनाएगा। यस और नो? एक नकली चांदनी दिखाएगा, उसमें प्रॉम्प्ट करेगा, उसको मेक करेगा, तो चांदनी का प्रभाव डालेगा कि नहीं डालेगा? यस और नो, राइट? तो how does, किस तरीके से आर्टिस्ट क्रिएट करते हैं चांदनी का इफेक्ट? इफेक्ट माने प्रभाव है। क्लियर के not clear बेटा? बहुत अच्छे। नेक्स्ट वर्ड, कॉमन शब्द था ये, ये ऐसा कोई खास वर्ड नहीं था इफेक्ट। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, लास्ट आज के लिए आखिरी वर्ड है बेटा, बोलो एलिसिट। ये बहुत अच्छा शब्द है। एलिसिट होता है कोई चीज प्राप्त करना बेटा। एलिसिट का क्या मतलब है? कोई चीज प्राप्त करना, that is called elicit. कोई चीज प्राप्त करना किसी चीज से, that is called elicit. जैसे मान लीजिए आप इंस्पेक्टर हो, इंस्पेक्टर हो तो आपने किसी पे शक है, उसे पकड़ रखा है, आप उस पर हल्के बल का प्रयोग करते हो, उसको एक दो थप्पड़ मार दिया, डंडा ला भाई, थोड़ा डरा दिया, सारी जिंदगी जेल में सड़ेगा, ऐसा कुछ किया नहीं है बेचारे ने, कहते ऐसा केस बनाऊंगा। ये सारी बातें क्यों कर रहे हैं, क्यों डरा रहे हैं? ताकि उससे सच्चाई को एलिसिट किया जा सके, खींचा जा सके, बाहर निकाला जा सके। Are you getting not getting? अगर प्यार से उसके सामने हाथ जोड़ के बैठ जाएंगे, to to the Fateh Singh, I beg you to say that, right, कुछ इस तरीके की एप्लीकेशन अगर करने लगोगे, योर्स फेथफुली इंस्पेक्टर फलाने राम, वो नहीं बताने वाला। तो जाते उसको एक चाटा मारा खींच के, डंडा ला के लग रहा, और उसको दो चार धमकी दे दी। इससे हुआ क्या? इससे हुआ कि अंदर की इंफॉर्मेशन बाहर आ गई, उसको डर लगने लगा, और उसने क्या किया, बाहर इंफॉर्मेशन फेंक दी। तो उस इंस्पेक्टर ने उसके अंदर से इंफॉर्मेशन क्या करवा ली, एलिसिट करवा ली। ड्रॉ आउट का मतलब होता है बाहर खींच लेना, ब्रिंग आउट का भी मतलब खींचना। एक्सट्रैक्ट समझते हो? नींबू आसानी से थोड़ी रस देना चाहता है। आपने नींबू काट के रख दिया, कहते रस दो भाई, निकालो रस अपना, नहीं, आपको वो एलिसिट करना होता है, ड्रॉ आउट करना होता है। यस और नो? थोड़ा प्रेशर डालोगे तब जाके रस निकलेगा। यस और नो? तो ऐसे थोड़ी नींबू काट के रख दिया, कहते भाई चलो रस निकालो, it's not like that, नहीं निकलेगा। You will have to pressurize it, उसको एलिसिट कहते हैं। तो आप नींबू से जो रस प्राप्त कर रहे हो वो एलिसिट ही तो हो रहा है, एक्सट्रैक्ट ही तो हो रहा है, तभी तो बोलते हैं लेमन एक्सट्रैक्ट, है ना। बहुत सारे शैम्पूज में लिखा होता है कि विद लेमन एक्सट्रैक्ट, इसका मतलब क्या है, इसमें नींबू का रस है जो निचोड़ के डाला गया है। क्लियर के not clear? बात समझ में आ रही है बेटा? ऑब्टेन का भी मतलब क्या है, प्राप्त करना ही तो होता है। अरे एक्वायर का भी मतलब क्या होता है, प्राप्त करना ही तो होता है। यस और नो? अच्छा, गिव, ग्रांट और पास का मतलब क्या होता है, कोई चीज प्राप्त करना या देना।
वो देना होता है कि अभी अभी ग्रांट नहीं आई है, जब ग्रांट आएगी तो फिर मैं आपके पैसे चुका दूंगा, अभी अभी सरकार ने ग्रांट नहीं दी है, that is called grant. अब जरा वाक्य को देखो, बहुत ध्यान से देखना। बोले शी, यहां पे बी नहीं, इसका मतलब ये हैज है क्योंकि थर्ड फॉर्म दिख रही है ना। बोले she has been trying to elicit the support of other committee members. इस वाक्य का मतलब है कि वो कोशिश कर रही है क्या प्राप्त करने की, किसकी? दूसरे कमेटी मेंबर्स की सपोर्ट को प्राप्त करने की कोशिश कर रही है। वाक्य अपने आप से बोलो, She has been trying to elicit the support of other, बिना अटके बोलो, she has been trying to। शाबाश, बहुत अच्छे। हमने पांच सेंटेंसेस को देखा, let's move. पांच वर्ड्स को देखा, पांच के पांच सेंटेंस एक बार पढ़ो। Are you ready? चलिए पांच के पांच पढ़ो, सेंटेंस पढ़ो जल्दी से। She has a deep aversion to putting others down. क्या बात समझ में आई? एवर्जन क्या होता है? घृणा करना। पुट अदर्स डाउन क्या होता है? नीचा दिखाना। वाक्य पर आ जाओ। The fact that he had not been able to pay the debt was a source of chagrin for him. क्या वाक्य समझ में आया? Chagrin क्या होता है? झल्लाहट। बहुत अच्छे। Next, it is illegal to discriminate against any ethnic or religious. Illegal क्या होता है? गैरकानूनी। डिस्क्रिमिनेट क्या होता है? भेदभाव करना। एथनिक क्या होता है? सांस्कृतिक। और रिलीजियस क्या होता है? धार्मिक। नेक्स्ट बेटा, इफेक्ट। इफेक्ट के लिए how does the artist create the effect of moonlight. Effect क्या होता है और मूनलाइट क्या होता है? चांदनी। She has been, बोलो बोलो, she has been trying to elicit the support of other committee members. Elicit क्या होता है? प्राप्त करना। तो क्या आपको ये वाक्य समझ में आ रहा है? बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। ये दो सौ एक नंबर क्लास थी। लगातार मेहनत करिएगा, लगातार लगे रहिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thanks a lot, see you in the next class. Thank you.